सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सतगुरु निरंकार से यही अरदास है कि हर पल, हर क्षण, हर संत के अंदर इस निरंकार प्रभु के शुक्राने का भाव बना रहे, हमेशा ही इसका एहसास बना रहे और हम सभी सेवा, सिमरन, सत्संग के साथ हमेशा ही जुड़े रहें। साध संगत जी, सतगुरु माता जी का, निरंकारी राजपिता जी का, साध संगत माँ निरंकार का जितना भी शुक्राना किया जाए उतना ही कम है। हर हाल में दाता का जो शुक्र मनाते हैं उनके घर खुशियों की होती बरसाती हैं। रहबर तेरे चरणों में हर श्वास गुजर जाए, जिस श्वास तुझे भूलूं वो श्वास ठहर जाए। सतगुरु के चरणों में यही अरदास करते हैं, हर श्वास में हो सिमरन तेरा यूं बीत जाए जीवन मेरा। हर श्वास जो हम ले रहे हैं ये प्रभु परमात्मा की याद में बीते। दासी सतगुरु माता जी के आप सबके आशीर्वाद से ये विचार रखने जा रही है। आप जी ये विचार प्रवान करें, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। साध संगत जी कहते हैं, एक महापुरुष अपने आदरणीय महात्मा जोगिंदर मनचंदा जी गुड़गांव के रहने वाले, वो एक बार अपने विचारों में हमें बता रहे थे। कहते हैं, एक दिन दिल्ली में समागम ग्राउंड में सतगुरु माता सविंदर हरदेव जी की उपस्थिति में काफ़ी समय तक सत्संग सुन, सुनते हुए मन में यह ध्यान आया कि यह सतगुरु का दरबार है, इसलिए यहाँ प्यार ही प्यार है, नफरत की कोई बात नहीं हो रही है। किसी कवि ने भी कहा है, यहाँ प्यार की बातें होती हैं, नफरत को मिटाया जाता है। और sampuran avtar vani में भी शहनशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज फरमाते हैं, गुरु दिखावे गुरु मनावे, गुरु ही प्यार सिखांदा है, बिन गुरु भक्ति मूल ना होवे, जो करता पछतांदा है। कि गुरु ही इस निरंकार के दर्शन कराता है, गुरु ही इससे प्यार करना सिखाता है और बिना गुरु के इस परमपिता परमात्मा की पहचान कोई भी नहीं करवा सकता। अगर वो बिना गुरु के भक्ति कर रहा है, इस परमात्मा को जानने की कोशिश कर रहा है, तो फिर उसके हाथ में कुछ भी आने वाला नहीं है। इस परमपिता परमात्मा को पाने के लिए पूर्ण सतगुरु की शरण में आना होगा। पूर्ण सतगुरु की शरण में अगर नहीं इंसान आएगा तो फिर पछताएगा। फिर ये जो अमोलक समय है यूं ही व्यर्थ बीत जाएगा। कहते हैं यहाँ सतगुरु स्वयं विराजमान है, इसलिए यहाँ पर प्यार ही प्यार बरस रहा है। सतगुरु आमदा दुनिया उत्ते सारे ही संसार लई। ये वक्त के सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज सारे ही संसार के लिए आए हुए हैं। सभी को ये ब्रह्म ज्ञान के साथ जोड़ रहे हैं। प्यार ही प्यार यहाँ पर सिखाया जा रहा है, सत्कार की बातें ही सिखाई जा रही हैं। बचपन से ही सतगुरु की कृपा से सत्संग मिलता रहा है और हम अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझते हैं कि ऐसे संतों महात्माओं का लगातार संग मिलता रहा, जि, जिससे इस क्रम में लगातार सत्संग की ही बातें बनी रही जीवन में और सत्संग में आने से मन में अच्छे अच्छे संस्कार आते हैं। कहते हैं ਪੱਕਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਬੈਠੋ, ਕੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲੋ ਨਾ। शहनशाह जी शब्द नंबर 330 में इस शब्द द्वारा हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमने ऐसे पक्के संतों महापुरुषों का संग करना है जो खुद तो पूर्ण विश्वासी हो और हमारे भी विश्वास को पूर्ण करें। हमने ऐसे संतों का संग नहीं करना जो हमें डुलायमान करने की कोशिश करें। लोकी लाख भुलेखे पावन, अपनी ਥਾਂ ਤੋਂ ਹਿੱਲੋ ना। हमारा विश्वास इस पूर्ण सतगुरु निरंकार पर इतना होना चाहिए कि कोई लाख भी हमें डुलायमान करने की कोशिश करे, हमने उनकी बातों में नहीं आना है। ऐसे ही ये महात्मा बता रहे थे। कहते हैं दास को अपने बचपन की ही बात याद आती है कि एक बार हमारे प्रमुख महात्मा जी हमारे घर आए और कहने लगे, बेटा जब भी कोई संगत में बोलता है तो एक बात सब एक जैसे ही बोलते हैं, तो आप बताओ कि वो बात कौन सी है। मैंने दोनों हाथ जोड़ लिए और कहा, आप ही समझाइए तो बड़ी कृपा होगी। तब उन्होंने कहा कि जो भी संगत में बोलता है वो बाद में यही अरदास करता है कि साध संगत जी मुझ पर रहमत करना, मेरी आप जी के चरणों में तोड़ निभ जाए। जैसे सुमरन धुनी में भी आता है, मेरा डोले ना इतबार, बख्शो श्रद्धा भक्ति प्यार, करा मैं संतां दा सत्कार, एक तू ही निरंकार। यह मांग गुरसिख के जीवन की बड़ी जरूरी मांग है। जब बाबा अवतार सिंह जी महाराज से पूछा कि यह ब्रह्म ज्ञान आपने दिया और यह ब्रह्म ज्ञान मानव की आखिरी मंजिल है, तो फिर उसके बाद ये लगातार सत्संग करने की प्रेरणा क्यों दी जाती है? तो शहनशाह जी ने समझाया कि यह ब्रह्म ज्ञान तो आखिरी मंजिल है, पर यह इतना सूक्ष्म है कि कब हम इसे भूल जाएं पता भी नहीं चलेगा। इसलिए संतों के संग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, साध संगत की बहुत ज़रूरत है। साध संगत सतगुरु के साथ जोड़ती है और सतगुरु हमें निरंकार के साथ जोड़ कर रखता है और फिर ये निरंकार का संग ऐसे का ऐसे बना रहता है। इन प्रार्थनाओं की महत्ता हमें तेरह मई दो हज़ार सात, दो हज़ार सोलह के बाद एकदम से महसूस होने लगी। sampuran avtar vani में समझाया गया है, ऐसे सतगुरु नु जो पूजे उसकी शान निराली ए, कहे अवतार गुरु बिन सब कुछ लगदा खाली खाली है। यह निरंकार तो यही था, लेकिन ये एकदम से खाली लगने लग गया। और फिर वो, फिर वो वाला दिन आप सब महात्माओं की संतों की बात सुनाई दी कि सतगुरु अब माता सविंदर हरदेव जी के रूप में प्रकट हैं, तो हृदय में ठंडक आने लग गई। एक ही वाक्य समझ आ रहा था कि हे सतगुरु माता जी, जे तू ना करदा हाँ असां रुल जाना सी, फिर कित्थे न मिलदी थां असां रुल जाना सी। ये सतगुरु माता सविंदर जी महाराज, आप जी अगर हाँ ना करते, आप जी अगर हमें अपने चरणों में जगह ना देते, हम अनाथ ही रह जाते, फिर हमें, हमने रुल जाना था, फिर हमें कहीं पर जगह नहीं मिलनी थी। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के जाने के बाद सतगुरु माता सविंदर हरदेव जी महाराज ने हमें अपने चरणों में जगह दी। कहते हैं sampuran hardev vani में भी कहते हैं कि सतगुरु देह का नाम नहीं है, सतगुरु होता ज्ञान है। सतगुरु को एक देह समझना भूल है, अज्ञान है। सतगुरु शरीर का नाम नहीं है, सतगुरु तो इस ब्रह्म ज्ञान का नाम है। लेकिन जब सतगुरु माता सविंदर हरदेव जी महाराज ने हाँ कर दी, सतगुरु माता जी के हाँ करते ही बहारें आ गई और यह खुशियाँ आ गई। ये निरंकार वैसे का वैसा ही भरपूर नजर आने लग गया। सब तरफ प्रीत प्यार का वातावरण बढ़ने लग गया। मई 2016 के तीन चार महीने बाद एक नौजवान संगत में नजर आया। इंग्लिश मीडियम संगत की स्टेज चलाने वाले महात्मा जी को इशारा किया कि इन्हें बोलने का अवसर दे दो। बड़े दिनों के बाद ये महात्मा संगत में नजर आए हैं। पहले तो उस नौजवान ने मना कर दिया, फिर जब मैंने दोनों हाथ जोड़े कि आप कुछ बोलो, तो वो नौजवान खड़ा हुआ और बोला कि बस आपको मैंने अपने मन की बात बतानी है।
जब मैंने यह सुना कि सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज अब शरीर करके इस निरंकार में अंतर ध्यान हो गए हैं, तो उस रात मैंने यह सोच लिया कि अब क्या करना है सत्संग में आकर, और उसके बाद मैं सत्संग में आया ही नहीं। तीन चार महीने बीत गए। एक दिन मार्केट में मैंने एक और नौजवान को देखा, उसके चेहरे की मुस्कान देखी और उसके चेहरे की खुशी देखी तो मैं घर चला गया। पर मैं सोचता ही रहा कि ये तो वैसे ही मुस्कुरा रहा है, ये वैसे ही खुश है, फिर मैं कैसे उदास होता जा रहा हूँ। जैसे सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के समय खुश था, मुस्कुरा रहा था, आज सतगुरु माता सुविंदर हरदेव जी के समय में भी ये मुस्कुरा रहा है। तो कहने लगे वो महात्मा कि मैं कैसे उदास होता जा रहा हूँ, कैसे खामोश होता चला जा रहा हूँ। वह युवक कहने लगा, मैंने निश्चय किया कि कल हमारी इंग्लिश मीडियम संगत है, उसमें मैं अवश्य जाऊंगा, और आज मैं यहाँ संगत में आकर बैठ गया। तो मैंने देखा यहाँ तो वही बहारें हैं, वही खुशियाँ हैं, वही नज़ारे हैं, मैं कहाँ रुक गया। आपकी दृष्टि पड़ गई। अब मैं खड़े होकर अरदास करता हूँ और मांग मांगता हूँ कि दया करो कि मेरे सतगुरु के चरणों में अंतिम श्वास तक तोड़ निभ जाए। गुरु से की ये मांग हमेशा बनी रहती है। पहले भी महात्माओं ने कहा है, आदरणीय कवि अलमस्त जी की भी पंक्तियां ध्यान में आती हैं। ओए पुर्जियो मोटर दियो, ओए निक्कियों ओए वड्डियों, अड़े रहो ते जुड़े रहो, इस संग हुण ना छड़ना। इस संग के साथ प्रभु परमात्मा के शब्द जुड़ रहे। फिर वो आगे से उत्तर भी देते हैं कि क्यों जुड़े रहे, ये सफाइयाँ इस ਲਈ कि जुड़े हो, जुड़े हो ते नाल हो। अर्थात ये विचारों का शुद्धिकरण केवल सत्संग के साथ जुड़े रहने पर ही संभव है। आगे कवि लिखते हैं, जे डिग गए जे ढह गए मुड़ जंगाले जाओगे, जे डिग गए जे ढह गए मुड़ जंगाले जाओगे, लोहे दे पापे विकोगे लभ्या न लभे जाओगे, लोहे दे पापे विकोगे लभ्या न पाले जाओगे। अर्थात जो कार का पुर्जा कार से अलग हो जाता है, उसका उसकी समय उसका समय बीतने के साथ जंग लग जाता है और उसकी कीमत भी समाप्त हो जाती है। फिर आगे क्या है, ये बाग इंज ही रहेंगे कि यदि हम इस निरंकार से इस कहते हैं कि अगर हम इस निरंकार से हट गए तो जो बगीचे में ये बहारें तो वैसे की वैसे ही बनी रहेंगी। जितनी कीमत प्रेम प्रीत लगने की है, उतनी ही कीमत प्रीत निभाने की भी है। अगर हम सत्संग से दूर हो जाते हैं तो हम अपना ही समय व्यर्थ कर रहे होते हैं, क्योंकि सत्संग में तो बहारें वैसे की वैसे ही बनी हुई हैं। आगे उन्होंने कहा कि हमारी जो कीमत है प्रीत लगने की है, उससे अधिक कीमत है सतगुरु के चरणों में प्रीत निभाने की। मैं भी सतगुरु के चरणों में यही अरदास करता हूँ कि कभी भी मन इधर उधर की कच्ची बातों में या किसी मैसेज के बहकावे में आकर पूर्ण संत निरंकार प्रभु से, सतगुरु से दूर ना हो जाए और हमारी अंतिम श्वासों तक सतगुरु के चरणों में तोड़ निभ जाए। सतगुरु के चरणों में तोड़ निभने से ही जीवन जो है वो सफल हो सकता है। आज सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने हमारे ऊपर अपना मेहर भरा हाथ रखा हुआ है, मेहर भरी नजर रखी हुई है। सतगुरु दे चरना तो वड्डा कोई तीर्थ स्थान नहीं, बिन गुरु दे पशु है बंदा, बन सकता इंसान नहीं। सतगुरु के चरणों से बड़ा कोई भी तीर्थ स्थान नहीं है और बिना गुरु की शरण में आए बिना कोई भी इंसान नहीं बन सकता है। जे सो चंदा उगवे सूरज चढ़े हजार, ऐते चानन होंदियां गुरु बिन घोर अंधार। कहते हैं कि चाहे सौ चंदा उग जाए, हजारों सूरज चढ़ जाए, लेकिन गुरु के बिना अंधकार ही अंधकार है। इसलिए सतगुरु के चरणों में हम सब की हाथ जोड़कर यही अरदास बनती है कि सतगुरु धरती पर निरंकार का साकार रूप होता है, अपना ज्ञान देकर ये मानवता को एक लड़ी में पिरोता है और मुक्ति प्रदान करता है। सतगुरु सदा बख्शने वाला दाता होता है, ये मानव के अवगुणों को नहीं देखता है। आओ हम सतगुरु के चरणों में जुड़ जाएं और सतगुरु के चरणों से यही हम आशीर्वाद मांगे कि जितने भी श्वास मालिक ने बख्शे हैं, सतगुरु अपने चरणों में लगा कर रखना। आप जी के चरणों में हम जुड़े रहें और आशीर्वाद लेते रहें। ਜੀਵਨ ਦਾ ਰਥ ਐਨੇ ਚਲਾਣਾ, ਅਸਾਂ ਤੇ ਕੇਵਲ ਬਹਿਣਾ ਏ। ਸਵਾਸਾਂ ਦੇ ਦੋ ਪਹੀਏ ਚਲਦੇ ਤਾਂ ਜੀਵਨ ਰਥ ਚੱਲਦਾ ਏ। सतगुरु ने ही हमारी ये जीवन की जो नैया है इसको चलाना है, इसको इस भव सागर से पार लगाना है। यही मुक्ति का दाता है, यही इस लोक में भी हमें सुखी कर रहा है और इसी के चरणों में अंतिम श्वास तक जुड़े रहने से हमारा परलोक भी सुहेला होगा।
इसलिए हम आज से अभी से ही ये प्रण करें कि हमने सत्संग में भी टाइम से जाना है, समय से जाना है और संतों महापुरुषों के अमलीक लाल हीरे मोती वचनों को अपनी झोली में समेट कर कर्म रूप में लाना है। और जो भी सतगुरु के समय समय पर आदेश सेवा के लिए आ रहे हैं, सिमरन के लिए तो हर समय ही सतगुरु हमें समझाते हैं कि उठते बैठते खाते पीते चलते फिरते हमने इसका एहसास बना कर रखना है। सिमरन जितना जितना हम करेंगे उतनी उतनी हमारे मन को ताकत मिलती चली जाएगी। हमारा जो विश्वास है इस ब्रह्म ज्ञान पर पूर्ण रूप से अडिग होता चला जाएगा। और सेवा के बारे में भी सतगुरु हमें समझाते हैं कि हमने जो भी सेवा हमें सतगुरु की तरफ से आदेश आता है उसको हमने उसी तरह मानते चले जाना है और सुखों के भागीदार बनना है। दासी से विचार करते हुए उससे गलतियां हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी क्षमा करें, आगे के लिए सुमत बख्शें। सबके भले की कामना के लिए दासी सिमरन कराएगी, सभी मिलकर सिमरन में साथ दें। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राज माता गुरबचन अवतार की जय। आज संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.